Hi guys, welcome back to new video. आज की वीडियो बहुत स्पेशल होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं कि कैसे मैंने जस्ट विद इन थ्री डेज के अंदर मोर देन 28% का रिटर्न जनरेट किया और मैंने बुक किए हैं मोर देन 22,000 का प्रॉफिट। कौन सा स्टॉक में? One of my favourite Virinchi limited के स्टॉक में। दोस्तों इसके पीछे का मैं आपको पूरा लॉजिक बताऊंगा, ट्रेड के पीछे का पूरा रीजन बताऊंगा, मेरे माइंडसेट का, दोस्तों मैं अपना माइंडसेट बताऊंगा। दोस्तों स्पेशली मैं आपको बताऊंगा कि क्या मेरी सोच थी 110 के आसपास प्रॉफिट बुक करने का। सो, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होगी अगर आप पूरा जानना चाहते हैं मेरा ट्रेड। सो, वीडियो को एंड तक देखिएगा और मैं आपको बिगनर लोगों को मैं आपको बहुत बढ़िया की पॉइंट देने वाला हूं ताकि आप लोग अपनी और ट्रेडिंग सुधार सकें। सो, देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों आइए मैं आपको लेके चलता हूं मेरे कंसोल पे और मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने कब लिया था, कितने क्वांटिटी लिया था। अच्छा, बाकी जो मेरे ऊपर के जो ट्रेड्स हैं हाइड रहेंगे, ठीक है, due to some privacy reason. तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं विरिंची का आपको दिख रहा है क्लियर कट, ठीक है। और विरिंची यहाँ पे 942 क्वांटिटी लिया था मैंने, ठीक है, 85.7 रुपीस के आज 7 रुपीस पे, ठीक है। और मैंने इसको सोल्ड किया 110 रुपीस में, ठीक है, विद इन थ्री डेज, और मेरे को प्रॉफिट मिला मोर देन 22,000 का, मोर देन 28% का। आइए मैं आपको शो करता हूं ब्रेकडाउन में, ठीक है, कि मैंने कब लिया था एक्चुअल में। तो यहाँ पे आप दो देख सकते हैं दोस्तों, मैंने वही मेरा एवरेज प्राइस था 85.7 रुपीस के आसपास, ठीक है। ऑल राइट दोस्तों, तो आप लोग देख सकते हैं मैंने ट्वेंटी फोर्थ ऑफ दिसंबर को लिया था और अगर मैं जहां तक बात करूं देखिए निकलने की, मैं 28 तारीख को पूरा यहां पे मैं बेच के निकल गया था। अब काफी लोग बोलेंगे ये तो 4 दिन हुए, ऑफ कोर्स नहीं, मार्केट की देखो छुट्टी थी, मैं आपको शो करता हूं, ठीक है। देखिए 24 तारीख को मैंने लिया था, ठीक है, हमारा सैटरडे था, ठीक है, सैटरडे संडे हमारा बीच में गैप पड़ गया, <laughs> ठीक है, और डायरेक्टली डायरेक्टली चौबीस इधर हो गया और मंडे आप सत, मंडे को आपका 27 और ट्यूसडे को आपका 28, यानी 24, 27 और 28, यानी महज 3 दिन के अंदर मोर देन 28% का रिटर्न और मोर देन 22,000 का प्रॉफिट, ठीक है। सो ये तो बात रही मेरे कंसोल की। चलिए अब मैं आपको शो करता हूं कि इसके पीछे का रीजन क्या था। दोस्तों मैं आपको थोड़ा बहुत ये भी बता दूं कि ये हमने आप लोगों को सेंड, आ, हमारे क्रिसमस वाले स्टॉक के दिन दिया था, जो कि बहुत अच्छा परफॉर्म किया। तो देखिए पहली बात रीजन ये है कि इसने ब्रेकआउट दिया पड़ा था, देख सकते हैं आप ये वाला जोन का ब्रेकआउट दिया पड़ा था। आप सुनिए, मैं वन डे के चार्ट पे था, वन डे के चार्ट पे मैंने यहां नहीं लिया, ठीक है। हुआ क्या एक्चुअल में मैं आपको दिखाता हूं।
जब इसने कंसोलिडेशन कर लिया, कंसोलिडेशन करने के बाद ये भी ब्रेकआउट हो गया था ना, और यहाँ पे हैमर बुलिश हैमर बना दिया था, मैंने यहीं पे इसको बाय कर लिया था। I hope मेरी चीज़ों को समझने का प्रयास कर रहे होंगे आप, ठीक है। देखिए मैंने यहाँ पे, यहाँ पे नहीं बाय किया, ठीक है। जब इसने रेंज बना के, जब इसने ब्रेकआउट करना पूरा स्टार्ट किया, तब जाके मैंने यहाँ पे खरीदा था, और खरीदने के बाद अपना मेरे को महज 3 दिनों में मैंने 110 के आसपास बेचा, ठीक है। तो देख सकते हैं आप, रीज़न ये है। आप देखो कभी भी ध्यान रखो कि ट्रेड लेने के बाद आप कभी भी ऐसी, ऐसा मत सोचो कि आपके ट्रेड लेने के बाद स्टॉक प्राइस तुरंत ऊपर भाग जाएगा। It will consolidate first, it will irritate you first, पहले परेशान करेगा। देखिए आपके साथ कभी ऐसा भी होता होगा कि आप ले, आपके स्टॉक में एंटर होने के बाद आपका स्टॉक पहले रेंज बाउंड हो जाता है, फिर जब, जब आप थक हार के निकल जाते हो तो आपका स्टॉक ऊपर जाना स्टार्ट कर देता है। देखो सबके साथ होता है, ये ध्यान रख के चलना है, ठीक है। मेरे साथ भी होता है, बट वहां पे you need to keep patience and you need to hold your stock as much as possible, ठीक है। सो वही मैंने किया, यहाँ पे अपना मस्त वाला यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ, ब्रेकआउट मिला, बाय किया, प्रॉफिट लेके निकल गए। देखो दोस्तों मैं इस प्रकार से ही ट्रेडिंग करता हूँ, ठीक है। और अगर देखो विद इन 3 डेज के अंदर 30% का रिटर्न मिलना कोई छोटी बात नहीं है, it's a very good point. मैं फिर से सोच रहा हूँ उसको लेने के लिए, क्योंकि यहाँ पे फिर से रिट्रेसमेंट करके ये ऊपर जाने वाला है। अगर मैं लूंगा तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। अच्छा आपको पता है 28 तारीख को ये 111 पॉइंट समथिंग के आसपास गया था, एक सौ ग्यारह, एक सौ ग्यारह पॉइंट सत्तर समथिंग के आसपास। अब मैं मॉर्निंग में नहीं बेच पाया, मैंने 108 का ना प्राइस डाल के छोड़ दिया था, but due to CDSL authentication मेरे को बेचने, टाइम, बेचने में टाइम लग गया था। Then what I have done, मैं आपको शो करता हूं। मैंने दोस्तों फिर इसमें ना छः, कितना 110 का मैंने बाइंग सेलिंग ऑर्डर लगा के छोड़ दिया था। फिर क्या हुआ उसके बाद ना मैं आपको दिखाता हूँ, पूरा उसने हमको, पूरा हमको 110 के आसपास गया था और उसने मेरा टारगेट अचीव करके फिर लास्ट में नीचे आ गया था। मैं आपको शो करता हूँ, ये देखिए ये 28 तारीख है, मैंने मॉर्निंग में बेचने का प्रयास किया था, नहीं बेच पाया था, नीचे आ गया था। उसके बाद मैंने छोड़ा उसको, फिर मैंने ऊपर ऑर्डर लगा हुआ था मेरा, ऊपर, ऊपर गया, एग्जीक्यूट होकर तब नीचे आया। यहाँ पे आपके लिए लर्निंग पॉइंट क्या है कि देखिए जब भी आप निकलते हैं, निकलने के time while you are exiting any kind of trade, any profitable trade, आप पैनिक मत होइए। अगर मैंने यहाँ पैनिक किया होता, मेरे को, मेरे, मैं यहाँ पे ना 100 रुपीज़ के आसपास इसको बेचना पड़ता मेरे को, मैं इसको बेच देता, समझिए ध्यान, ध्यान से, मेरे को 8 रुपये 9 रुपये और एक्स्ट्रा नहीं मिलते, मैं 101 रुपीज़ के आसपास बेच देता, बट मैं इसको होल्ड किया और मैंने इसको बिल्कुल टॉप पे बेचा। तो ध्यान रखो कभी भी एग्जिट करने के टाइम, कभी प्रॉफिट बुक करने के टाइम, जब कभी पैनिक क्रिएट हो, पैनिक मत होने दो। आपको जो समझ में आ रहा है आप अपने चार्ट पे भरोसा रखो और अपने टॉप क्या कहते हैं, अपने टारगेट के आसपास लगा दो सेलिंग ऑर्डर, स्टॉक आपका जाएगा ही जाएगा, ठीक है। देखो यहाँ पे होता क्या है ना, कमजोर पहले बायर्स निकलवाता है मार्केट, ठीक है, कमजोर बायर निकलवा के अब जो अनुभवी वाले हैं, जो एक्सपीरियंस वाले हैं, वो बने रहते हैं और लास्ट में ये हमारा टारगेट अचीव हो गया था यहाँ पे, ठीक है। तो ये था इसके पीछे का रीजन। और जबरदस्त स्टॉक है, फंडामेंटल बहुत साउंड कंपनी है, मैं इसको फिर से लेने वाला हूं, ठीक है।
इसका जो टारगेट है अभी भी स्टिल 200 के आसपास के हैं। देखो 200 तो नहीं, मैं 160 तक होल्ड कर लूंगा प्रैक्टिकली, ठीक है, क्योंकि मेरे को देखो I am a trader, मैं ल-, कभी लंबा समय के लिए उतना नहीं इसमें होल्ड करने वाला, बट हाँ अगर मैं जहाँ लेता हूँ वहां से मेरे को अगर 30 से 40% का रिटर्न जल्दी मिलता है विद इन 3 टू 4 डेज या विद इन 1 वीक मिलता है, तो I would love to book that one. देखो एक चीज़ आपके लिए गोल्डन, गोल्डन स्टेटमेंट ये है कि कभी भी मान लीजिए आप कोई टारगेट सोच के रखते हैं कि 2 महीने के लिए, आपका 2 महीने का टारगेट मान लो 2 हफ्ते में आ गया या 1 हफ्ते में आ गया, you need to book that one, क्योंकि जितना तेजी से ऊपर गया आपका स्टॉक उतना तेजी से आपका स्टॉक नीचे आ जाएगा, ठीक है। मेरे को मतलब है टारगेट से। I hope मेरी बातों को समझने का प्रयास कर रहे होंगे आप। आपको मतलब होना चाहिए टारगेट से, आपको अपना, आपने अपना टारगेट बुक कर लिया, दिस इज इट, ठीक है। आपको आपका टारगेट मिल गया, आपको उससे मतलब है, दिस इज इट, ठीक है। तो ध्यान रखिए इन चीज़ों का। बाकी दोस्तों आई होप आपको हमारी इस आज की वीडियो से बहुत लर्निंग मिली होगी। मैंने आपको पूरा, अ, एक्सप्लेनेशन दिया है, ठीक है, कि कैसे मैंने प्रॉफिट बुक किया, क्या इसके पीछे का रीज़न था। और देखिए, अ, मैं इसको और भी लेने वाला हूँ डिप में, तो ध्यान रख के चलिएगा, ठीक है। बाकी, अ, इसी प्रकार से मैं आपको कंटेंट लाते रहूँगा। दोस्तों मैंने एक और swing trading का स्टॉक लिया है, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि उसके ऊपर भी मैं वीडियो लेके आऊँ तो इस वीडियो में मेरे को 2000 लाइक कंप्लीट, अ, अगर होते हैं तो मैं नेक्स्ट वीडियो उसके ऊपर लाने वाला हूं, ठीक है। और बाकी आज के लिए इतना ही दोस्तों। बाकी आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक कर दें। हम आपके लिए बहुत मेहनत करते हैं इस प्रकार से नए नए स्टॉक लाने के लिए, ठीक है। और ये स्टॉक आप भी आराम से एक्यूमुलेट कर सकते हैं। मैं आपको टिप नहीं दे रहा हूँ, मैं आपको जस्ट एक काइंड ऑफ अपना व्यू बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने इसको, अ, लिया हुआ था और फिर से इसको लेने वाला हूँ आप अपकमिंग, अ, फ्यूचर्स में, अपकमिंग डेज में, ठीक है। बाकी दोस्तों अगर आपको मार्केट सीखना है प्रोफेशनली किस प्रकार से ये सब चीज़ें करते हैं तो आप हमारा ऑनलाइन ट्रेनिंग बैच ज्वाइन कर सकते हैं। ये नंबर पे हमको आप कांटेक्ट करके अ, क्लासेस की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।